दोस्तों, Stock Market इन्वेस्टमेंट में न्यूज, नॉइज और इमोशन को साइड में रखते हुए अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हम ज़रूर से ज़रूर एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनने की राह पर आगे बढ़ते हैं। ये बात आपने हमारे चैनल पे हमारे मुंह से कई बार सुनी होगी। ये बात प्रूव हुई है रिसेंटली भी, जब न्यूज में आया रूफ टॉप सोलर स्टॉक्स की बात, पावर स्टॉक्स की बात। उसके बाद पावर स्टॉक्स में क्या हुआ हम सबको पता है। अगर हम फोकस करते हैं फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स पर, तो चाहे Stock Market में क्रैश हो रहा हो, चाहे Stock Market हाई पे हाई बना रहा हो, हमें लॉन्ग टर्म में रिटर्न्स मिलने ही मिलने हैं। इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट की जब भी बात होती है तो हमारे सामने कुछ स्टॉक्स दिखते हैं जो कि सबको पता है। Tata motors हो या महिंद्रा एंड महिंद्रा हो, Ashok leyland हो, इस तरह के स्टॉक्स सबको पता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ गुमनाम स्टॉक्स भी हैं जिनके बारे में बहुत कम लोगों को पता है, और ये कंपनियां इनडायरेक्टली या डायरेक्टली electric vehicle सेगमेंट में होने वाले ग्रोथ से बहुत ज़्यादा ग्रोथ कर सकती है आने वाले समय में। अगर हम ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करें तो हमें भविष्य में रिटर्न्स मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से stock4retail पर Stock Market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम Tata motors, Mahindra and Mahindra, Olectra, इन सब के बारे में बात नहीं करने वाले हैं, क्योंकि इन सब के बारे में न्यूज़ आती रहती है, हम सबको पता है। इन सब स्टॉक्स ने एक अच्छे खासे रिटर्न्स भी दिए हैं रिसेंटली। हम कुछ पांच ऐसे स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे जिनके बारे में हम बहुत कम Retail इन्वेस्टर्स को पता है। तो वीडियो को यहाँ पे पूरा देखिए और कुछ नया सीखिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, ठीक है। जब भी इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात होती है तो इलेक्ट्रिक व्हीकल में कुछ कंपोनेंट्स हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे कि बैटरी सेगमेंट हो गया, वायरिंग सेगमेंट हो गया, या उसकी चैसी हो गई, यानी कि बॉडी सेगमेंट हो गया, जो बॉडी मैन्युफैक्चर कर रही हैं कंपनियां, उन पे फोकस करके चल सकते हैं। तो हमें ये फिगर आउट करना होता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में कौन-कौन सी कंपनियां क्या-क्या प्रोड्यूस कर रही हैं, क्या मैन्युफैक्चर कर रही हैं, और इसके साथ ही साथ हमें ऐसी कंपनियों में सही प्राइस का इंतजार करना होता है। अब आपकी स्क्रीन पे ये पर्टिकुलर कुछ सॉल्यूशंस दिख रहे हैं कुछ पर्टिकुलर कंपनी के। अगर आपको ना बताया जाए तो आपको समझ में नहीं आएगा कि इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रिफिकेशन सॉल्यूशंस क्या है, नॉलेज बेस्ड इंजीनियरिंग क्या है, एआई ड्रिवन सीएई क्या है। बेसिकली इनके बारे में डिटेल में जानने की ज़रूरत नहीं है, बट हमें इतना जानना है कि कौन सी कंपनी ये सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर रही है और इन सॉल्यूशंस का इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में क्या काम है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम ध्यान दें तो आप देखिए, जैसे कि हमने कहा था Olectra ग्रीन टेक ऑलरेडी देखिए तो ऑल टाइम रिटर्न्स इसने करीब करीब 6300% के आसपास दे दिया है। वहीं पे JBM auto की बात करें तो यहाँ पे करीब करीब तैंतीस चौंतीस हज़ार परसेंट के आसपास रिटर्न्स दे दिया है। JBM auto, Olectra Green Tech, इन सब के बारे में हम सबको पता है। Tata motors के बारे में पता है, Exide इंडस्ट्रीज लिमिटेड, Amaron जो कि again lithium ion battery manufacturer है, साथ ही साथ इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन हम सबको पता होना चाहिए कि क्या कर रही है, कैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में इसका रोल है। महिंद्रा एंड महिंद्रा Jamna auto industries limited, MSUMI, इन सब के बारे में मोस्टली इन्वेस्टर्स को पता है। मोस्टली इन्वेस्टर्स ने अच्छे खासे रिटर्न्स भी पाए हैं कुछ पिछले कुछ सालों में। अब यहाँ पे कुछ ऐसे स्टॉक्स होने चाहिए जिनके के बारे में कम लोगों को पता हो, बट वो बहुत ज़्यादा पोटेंशियल रखती हो इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में ग्रोथ से रिटर्न्स देने का। ठीक है, तो यहाँ पे ऐसे कुछ स्टॉक्स के बारे में डिस्कस करते हैं, टू बी प्रिसाइज पाँच स्टॉक्स के बारे में डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि क्या इन स्टॉक्स में आने वाले समय के लिए ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी है या नहीं। ठीक, तो Stock Market के बारे में सीखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप सीखते हैं तो बेसिकली आप उन 80-85% इन्वेस्टर से आगे रहते हैं और आपको प्रॉफिटेबिलिटी के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो यहाँ पे investing in stocks the complete course जो हमने लॉन्च किया हुआ था, इस कोर्स में हमने चैप्टर टू में कुछ वीडियोस अपलोड किए हैं रिसेंटली। इन वीडियोस को भी आप एक्सेस कर सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे अगर आप ये पर्टिकुलर कूपन कोड इस्तेमाल करते हैं तो आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, जिसकी वजह से ये कोर्स केवल तीन हज़ार रुपये के आसपास आपको मिल रहा है। देखिए, Stock Market में कोर्सेस इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आप सीखते हैं कोर्सेज के जरिए या इवन विदाउट कोर्सेस अगर आप सीखते हैं तो आप अपनी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी को बढ़ा रहे होते हैं। तो इसकी लिंक्स और डिटेल्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से एक्सप्लोर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं KPIT Tech के बारे में। देखिए, KPIT Tech सुनने में आपने कहीं ना कहीं सुन रखा होगा, जानने में आप ये जानते होंगे कि भाई IT की कंपनी है, लेकिन आप में से बहुत कम लोगों को पता होगा कि ये कंपनी आने वाले समय की टेक्नोलॉजीज पे काम कर रही है। अब यहाँ पे electrification transforming of mobility is the future एक पर्टिकुलर आर्टिकल है जो कि इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे था, बट यहाँ पे ध्यान दें तो आप देख सकते हैं कि इनके सॉल्यूशंस में आपको ओवरऑल व्हीकल इंजीनियरिंग डिजाइन के तहत इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड आपको सर्विसेज या सॉल्यूशंस देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए, Our offerings are designed to cover the entire development life cycle of vehicle engineering and design product programs. तो ये लोग जो न्यू एज सॉल्यूशंस है उन पे काम कर रहे हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे ध्यान दीजिए तो आप देख सकते हैं कि autonomous driving and ADAS, connected vehicles, AUTOSAR, integrated diagnostics and after sales transformations, vehicle engineering and design, ये सभी आने वाले समय के लिए हैपनिंग टेक्नोलॉजी। जब ऐसे में कोई ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करता है जिसमें कि ओवरऑल बिजनेस सेगमेंट में ग्रोथ का स्कोप है तो वहाँ पर रिटर्न्स मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए तो KPIT आपको एक वीक के कैंडल स्टिक चार्ट पे एक अच्छा खासा डिस्काउंट देती हुई नजर आ रही है और एक अच्छे सपोर्ट पे भी है। वहीं पे अगर हम लॉन्ग टर्म कैंडल स्टिक चार्ट की बात करें तो लॉन्ग टर्म कैंडल स्टिक चार्ट में आप देख सकते हैं कि आपको एक अच्छा खासा रिटर्न्स इसने दिया है। हालांकि आपको कुछ महीने में रेड कैंडल देखने को मिलती है, बट जिस महीने में रेड कैंडल देखने को मिलती है उस महीने के बाद एक नया हाई बनाता है और एक अच्छा खासा रिटर्न्स देता है अपने इन्वेस्टर्स को। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि KPIT टेक आने वाले समय के लिए, फ्यूचर के लिए एक बेहतरीन स्टॉक साबित हो सकता है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल्स लिमिटेड जो कंपनी हुआ करती थी HSCL, इसमें देखिए तो आप देख सकते हैं कि ये कंपनी बेसिकली एक टेक्नोलॉजी डेवलप कर रही है to extract lithium directly from the lithium sources which will help in reducing the total environmental footprint. ठीक है, तो ये भी कंपनी जो है आने वाले समय के लिए जो लिथियम आयन टेक्नोलॉजीज हैं उनमें जो भी डिमांड है इम्प्रूवमेंट की उस पर काम कर रही है। तो ऐसे में कोई ऐसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करता है तो आने वाले समय के लिए स्कोप होता है उसमें रिटर्न्स पाने का। अब यहाँ पे एक दिन के कैंडलस्टिक चार्ट पे इस पे गिरावट देखने को मिल रही है और साथ ही साथ अगर हम एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट की बात करें तो एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पे आप देख सकते हैं एक ब्रेकआउट हमें दिया था एक सौ अस्सी रुपये के आसपास और रिसेंटली गया था करीब करीब तीन सौ नब्बे रुपये के आसपास। वहाँ से रिसेंट लो आप देखें तो दो सौ अस्सी रुपये के आसपास था। तो ये गिरावटें जो होती हैं यहाँ से 380 से 280, ये फ्रेश बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं ऐसे स्टॉक्स में जो कि ऐसी टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं जिनमें कि आने वाले समय में एक अच्छा खासा ग्रोथ का स्कोप होता है। तो हमें ऐसे स्टॉक्स में फोकस करना चाहिए जिनका कि बिजनेस सेगमेंट ऐसा हो जिसमें आने वाले समय में ग्रोथ का स्कोप हो, जिसका प्रोडक्ट सेगमेंट ऐसा हो जो कि one of the competitive advantage रखती हो और साथ ही साथ जिसके प्रोडक्ट सेगमेंट में आने वाले समय के लिए हमें ग्रोथ का स्कोप दिख रहा हो। तो ऐसी कंपनियों में अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं सही समय पर और उसको एटलीस्ट तीन से पाँच साल के लिए होल्ड करते हैं तो हमें वहाँ पर रिटर्न्स मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अब ये ऐसे में यहाँ पे ग्रीव्स कॉटन देखिए तो ये जो एम्पियर प्रोड्यूस कर रही है, मैन्युफैक्चर कर रही है, एल ए ग्रीव्स थ्री व्हीलर्स ये जो मैन्युफैक्चर कर रही है, इसमें से जो एम्पियर वगैरह है ये इलेक्ट्रिक व्हीकल टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है। अब ऐसे में आने वाले समय में अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में ग्रोथ होती है तो यहाँ पे इसके बिजनेस में भी ग्रोथ होगी, इसके रेवेन्यूज में ग्रोथ होगी, इसके ओवरऑल प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ होगी क्योंकि इसकी सेल्स बढ़ेगी और वहाँ से हम कह सकते हैं कि प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो किसी भी कंपनी में अगर आपको ईयर ऑन ईयर सेल्स में ग्रोथ दिख रही है, उसके प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ दिख रही है, तो ऐसी कंपनियों में रिटर्न्स मिलने के चांसेस हमें ज़्यादा रहते हैं। ठीक है, यहाँ पे एक वीक के कैंडलस्टिक चार्ट पे आपको कंसोलिडेशन जोन दिखाई दे रहा है काफ़ी लंबे समय से। एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट की बात करें तो काफ़ी लंबे समय से, इनफैक्ट 2015-2016 से आपको कंसोलिडेशन जोन ही दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे ऐसे स्टॉक्स में अगर किसी को इन्वेस्टमेंट करना है जो कि लंबे समय से आपको हायर हाइज हायर लोज वाला पैटर्न नहीं दे पा रही है, तो चाहे उसके बिजनेस सेगमेंट में हंड्रेड एक्स, टू हंड्रेड एक्स या थाउजेंड एक्स ग्रोथ का स्कोप ही क्यों ना हो, अपनी पोर्टफोलियो का तीन चार परसेंट से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। अब आप सोचते होंगे कि तीन चार परसेंट क्या होता है, तो देखिए अगर आपने Stock Market में सौ रुपये की पोर्टफोलियो क्रिएट कर रखी है तो ऐसे स्टॉक्स में केवल और केवल तीन चार रुपये ही इन्वेस्टमेंट करना चाहिए हमें, क्योंकि यहाँ पे आप क्लियर कट देख सकते हैं कि इसका जो पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड रहा है चार्ट पैटर्न के टर्म्स में वो बहुत ही शानदार नहीं रहा है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं इस पर्टिकुलर कंपनी के बारे में जो कि है टाटा केमिकल्स लिमिटेड। तो बेसिकली ये भी एक ऐसी प्रोडक्ट सेगमेंट की रेंजेस मैन्युफैक्चर कर रही है या प्रोड्यूस कर रही है जिसकी कि लिथियम आयन इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा डिमांड रहने वाली है। तो ऐसे में आने वाले समय में अगर बैटरी सेगमेंट में बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है तो यहाँ पे टाटा केमिकल्स लिमिटेड में भी हमें एक अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिल सकता है। ऐसे में यहाँ पे एक भी एक अच्छा खासा स्कोप है ओवरऑल रिटर्न्स पाने का। चलिए अब फंडामेंटल्स अगर हम देखें टाटा केमिकल्स के तो कंटिन्यूअसली डिविडेंड पे आउट कर रही है, कंपनी प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो हालांकि नेगेटिव है, पेट्रोस्की स्कोर नौ के ऊपर होता ही नहीं है, ग्राहम नंबर से सस्ते दाम पे आ रही है, रिटर्न ऑन इक्विटी बारह percent, return on capital employed ग्यारह परसेंट, डेट हालांकि छः हज़ार करोड़ का but debt to equity zero point two eight है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से अंडर वैल्यूड दिख रहा है, बट पीजी रेशियो के हिसाब से यहाँ पे कह सकते हैं आने वाले समय में थोड़ी बहुत नेगेटिव ग्रोथ हो सकती है। तो कुछ एक आध पैरामीटर्स यहाँ पे हमें नेगेटिव दिख रहे हैं, but all in all company fundamentally strong है। ऐसे में हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में आने वाले समय के ग्रोथ स्कोप को देखते हुए अगर ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पर रिटर्न्स मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे टाटा केमिकल देखिए तो एक वीक के कैंडल स्टिक चार्ट पे आपको ब्रेकआउट दिया है करीब करीब ग्यारह सौ चौरासी रुपये के आसपास, और एक मंथ के कैंडल स्टिक चार्ट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ग्यारह सौ चौरासी रुपये के आसपास जो ब्रेकआउट देने के बाद करंटली प्राइसेस ग्यारह सौ चौबीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहे हैं। तो जो ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट सस्टेन नहीं कर पाया, ऐसे में करंट प्राइसेस ग्यारह सौ चौबीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहे हैं। तो ब्रेकआउट अगर सस्टेन करता है तो आने वाले समय में हमें प्राइसेस तेरह, चौदह, पंद्रह सौ रुपये के ऊपर भी जाते हुए देखने को मिल सकते हैं। अब आपको ध्यान दे, देना, देना होगा कि कुछ दिन पहले टाटा केमिकल्स न्यूज़ में आ रही थी, कुछ दिन पहले तक लोग बोल रहे थे कि इसको बाय कर लो, आपके बारे न्यारे हो जाएंगे, इक्कीस दिन में पैसे डबल हो जाएंगे। ऐसा होना होता है Stock Market में, हर न्यूज़ के साथ अगर आपके पैसे इक्कीस दिन में डबल हो रहे होते तो फिर न्यूज़ का महत्व ना रह जाता। न्यूज़ की इंपॉर्टेंस बस इतनी है कि आपको जो न्यूज़ मिल रही है उस न्यूज़ को आप लीजिए, उसको आप इवैल्यूएट करिए और बेस्ड ऑन इवैल्यूएशन आप डिसाइड करिए कि आपको स्टॉक में बाई करना है या नहीं। ठीक है, तो यहाँ से आपको क्लियर कट एक हिंट मिल रहा है कि नो डाउट टाटा केमिकल्स आने वाले समय के लिए एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है, बट न्यूज़, नॉइज और इमोशन को साइड में रखते हुए हमें इन्वेस्टमेंट करने का डिसाइड करना है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं इस पर्टिकुलर कंपनी के बारे में जो कि है PCBL लिमिटेड. PCBL लिमिटेड एक ऐसे केमिकल्स मैन्युफैक्चर करती है, प्रोड्यूस करती है जिसका कि टायर में इस्तेमाल होता है, टायर मैन्युफैक्चरिंग में इस्तेमाल होता है। तो अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडस्ट्री ग्रो करती है तो टायर्स की डिमांड तो रहने वाली, ऐसा नहीं कि टायर्स गायब हो जाएंगे एकदम से इलेक्ट्रिक व्हीकल से। तो ऐसे में इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में ग्रोथ की वजह से टायर इंडस्ट्री भी ग्रो कर सकती है। टायर इंडस्ट्री ग्रो करेंगी, JK tyre, CEAT, Apollo tyres, MRF ये सब ग्रो करेंगे। उनके साथ ही साथ पीसीबीएल में भी ग्रोथ का ऑप्शन रहेगा। यहाँ पे एक वीक के कैंडल स्टिक चार्ट पे आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल रही है। वहीं पे अगर हम एक मंथ के कैंडल स्टिक चार्ट की बात करें तो यहाँ पे भी आपको एक अच्छी खासी बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल रही है। आपको ब्रेकआउट जो मिला था करीब करीब डेढ़ सौ रुपये के आसपास, वहाँ से ऑलरेडी 100% अप्रिशिएट हो चुका है। तो ऐसे में तीन सौ चालीस रुपये के आसपास से दो सौ अड़तालीस रुपये का जो प्राइस है एक फ्रेश बाइंग के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। हालांकि ऑसम ऑसिलेटर के पास ऊपर है, आरएसआई यहाँ पे ओवरबॉट जोन इंडिकेट कर रहा है, तो ऐसे में ऐसे स्टॉक से बल्क बाइंग से बचना चाहिए। ठीक, तो अगर हम ये सब बातें सीखते हैं, सारी प्रोबेबिलिटीज़ अपने पक्ष में करते हैं, तभी हम प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनने की राह पर आगे बढ़ सकते हैं। और ये सब मैं आपको सिखा रहा हूँ अपने कोर्सेज में। तो ये जो पर्टिकुलर कोर्स है आप इसको बाय कर सकते हैं। यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो इस कोर्स में तीन पार्ट है, डिफाइन, डिकोड और डेवलप। तो हम पहले पार्ट की वीडियो शूट कर रहे हैं जिसमें कि हम डिफाइन पे फोकस कर रहे हैं, जहां पे हम आपको बता रहे हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स हमें Stock Market में नोट करके चलने चाहिए, और आगे हम मॉड्यूल में डिस्कस करेंगे कि कैसे हम एक्चुअल में स्टॉक्स की एनालिसिस करते हैं। तो यहाँ पे हमने चैप्टर टू की कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस अपलोड की हैं, आप उनको भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप ये पर्टिकुलर कूपन कोड का इस्तेमाल करते हैं तो आपके पास तीन हज़ार रुपये के आसपास तक ये कोर्स मिल जाएगा। देखिए, कोर्स बेचने का मोटिव यहाँ पे नहीं है, बट मोटिव यहाँ पे ये है कि अगर आप उन 80, 85, 90% इन्वेस्टर्स से आगे रहना चाहते हैं तो सीखना आपके लिए ज़रूरी है। तो इस बात पे फोकस करते हुए आप सीखने पर ध्यान दीजिए। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल है तो कमेंट जरूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करिए। और दोस्तों यहाँ पे डिस्क्लेमर की किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं है हमारी वीडियोस में कि आप ब्लाइंडली हमारे द्वारा डिस्कस किए गए स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करिए। हम आप लोगों के लिए information लाते हैं ताकि आप सीख सकें और एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनने की राह पर आगे बढ़ सकें।